अंतर्राष्ट्रीय तेल मार्केट में कमजोर डिमांड और अनिश्चित विदेशी बाजार का असर पाम तेल की कीमतों पर पड़ता दिखाई दिया है। घरेलू बाजार में पाम तेल की कीमतों में लगातार मंदी का माहौल है। दूसरी ओर मूंगफली तेल में भी ऊंचे दामों पर मांग कमजोर रहने से गिरावट देखने को मिली है। दूसरी ओर प्लांचों की सोयाबीन खरीदी एकाएक बाजार में बढ़ गई है, जबकि मंडियों में आवक बेहद कम होने के कारण सोयाबीन के दाम बढ़ाकर बोले गए हैं। सूत्रों से मिली जानकारी के मुताबिक ब्राजील की नई सोयाबीन की फसल 1510 लाख टन और जबकि कनाडा की नई कनोला फसल 200 लाख टन के करीब होने की संभावना है। लेकिन बायोडीजल में कनोला oil का उपयोग पिछले साल से भी नीचे चला गया है। वहीं इंडोनेशिया में घरेलू जरूरत के लिए अधिक आवंटन पर बायोडीजल में 110 लाख टन सीपीओ की खपत की संभावना जताई गई है। इंडोनेशिया में प्रतिस्पर्धी मूल्य के कारण पाम तेल के निर्यात की गति फिलहाल धीमी होती दिखाई दी है और आगे भी धीमी रहने की संभावना जताई जा रही है। Bureau report, market times TV.